हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है shashant singh और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज का जो टॉपिक है जिसके बारे में मैं बात करने जा रहा हूं वो है हमारा nitrogencycle. पिछली वीडियो में हमने जाना हाइड्रोजन साइकिल के बारे में, यानी कि हमारी जो watercycle थी, carboncycle के बारे में, और carboncycle के अंदर हमने ऑक्सीजन साइकिल को भी पढ़ा, यानी कि किस तरीके से कार्बन से फिर वो ऑक्सीजन में कन्वर्ट होती है। अब आते हैं हम हमारे दूसरी अगली जो हमारी ऑक्सीजन है वो है हमारी नाइट्रोजन। नाइट्रोजन के बारे में आपने सुना होगा कि हमारे जो एटमॉस्फेयर में है जो सबसे ज्यादा मैक्सिमम हमारी जो गैस है वो अवेलेबल है हमारी नाइट्रोजन। अब नाइट्रोजन हमारे लिए किस तरीके से इस्तेमाल होती है, किस तरीके से हमारी लाइफ में एग्जिस्ट करती है। जैसे हमने पढ़ा कार्बन में, तो कार्बन से हमें क्या मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट्स मिल रहे हैं, वाटर एक एसेंशियल हमारी रिक्वायरमेंट हो गई है। अब नाइट्रोजन जो है वो हमारे लिए किस तरीके से बेनिफिशियल साबित होती है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए। देखिए, अगर मैं बात करूं नाइट्रोजन की, तो देखिए जो नाइट्रोजन गैस है वो डायरेक्टली हम लोग एक्सहेल नहीं करते हैं, मतलब नाइट्रोजन हम डायरेक्टली नहीं ले रहे हैं। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है तो वो भी तो एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है ना, लेकिन डायरेक्टली तो नहीं ले रहे हैं, प्लांट्स उसको ले रहे हैं और हमें तक पहुंचा रहे हैं ऑक्सीजन कन्वर्ट करके। तो वैसा ही कुछ प्लांट्स कर रहे हैं किसके खेल में, नाइट्रोजन के खेल में। लेकिन नाइट्रोजन का प्रोसेस कैसे होता है और नाइट्रोजन इतनी सारी अवेलेबल होने के बावजूद भी ठीक से हम लोग उसको डायरेक्टली ले नहीं सकते। जैसे समुंदर के पानी की बात करूं, अब समुंदर हर जगह, water water everywhere, maximum amount of water है हमारी अर्थ पे। अब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर है तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर है, लेकिन उसके बावजूद भी हम सारा समुद्र का पानी तो यूज नहीं कर सकते हैं। तो पानी कैसे आता है हमारा, ग्लेशियर से नदियों के रास्ते बह के आता है, जाके समुद्र में मिलता है, फिर इवेपोरेशन प्रेसिपिटेशन जो watercycle में हमने पूरा पढ़ा था। अब नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन गैस क्या होती है, नाइट्रोजन गैस का बेसिक हमारा यूज क्या होता है, हम किस लिए उसको इस्तेमाल करते हैं। तो बेसिकली नाइट्रोजन के अंदर हमारे पाए जाते हैं प्रोटीन्स। प्रोटीन क्या होते हैं, प्रोटीन जो हम लोग खाना खाते हैं जो उसके अंदर पाए जाते हैं। तो एक होता है प्रोटीन और एक होता है हमारा विटामिन। तो प्रोटीन और विटामिन, तो प्रोटीन मिलके बनते हैं मैक्रो ऑर्गेनिज्म से और विटामिन मिलके बनते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, ठीक। तो हम लोग अभी प्रोटीन के बारे में पढ़ रहे हैं, तो प्रोटीन जो पाया जाता है वो सारा नाइट्रोजन से पाया जाता है। तो नाइट्रोजन पहले कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में, सॉरी अमोनियम में, और फिर अमोनियम से नाइट्रेट और नाइट्रेट में, फिर वो हम तक पहुंचता है। प्लांट्स उसको एक्सेल करते हैं। वो सारी प्रक्रिया क्या है मैं अब इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए होता क्या है बेसिकली, पहले हम बात करेंगे nitrogencycle की। नाइट्रोजन अवेलेबल है हमारे पूरे एटमॉस्फेयर में, अठहत्तर परसेंट प्रेजेंट इन एटमॉस्फेयर, जो अभी आप लोगों को पता है मैंने। उसके बाद building block of all living tissues, यानी जितने भी टिश्यूज होते हैं, तो हमारे जो टिश्यूज होते हैं, टिश्यूज क्या है, tissues is a group of cells. Chemistry में आप लोगों ने पढ़ा होगा ना कि टिश्यू क्या होते हैं, काफी सारे सेल्स होते हैं। हमारे बॉडी, ह्यूमन बॉडी में काफी सारे सेल्स होते हैं। जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसका एक अलग सेल है, और हमारे बाकी जैसे स्टमक है उसका एक अलग सेल है, हैंड्स है उसका एक अलग सेल है, स्किन है उसके अलग सेल्स होते हैं। तो हर एक बॉडी पार्ट्स का जो ग्रुप के जो सेल्स बना जाता है उसको हम टिश्यूज कहते हैं। तो उन टिश्यूज को बनाने में बहुत बड़ा हाथ होता है किसका, प्रोटीन का, यानी हमारी नाइट्रोजन गैस का। तो नाइट्रोजन गैस क्या है, उसके बाद फिर उसको there is a produce all type of protein, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया। अब देखिए नाइट्रोजन गैस होती है तो नाइट्रोजन किन चीजों में कन्वर्ट होती है, अमोनिया, नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स। अब ये क्या होती है चीजें, अभी मैं इसको साइकिल में समझाऊंगा आप लोगों को। देखिए नाइट्रोजन इस तरीके से हमारे एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है। नाइट्रोजन को जब हम इन चीजों में कन्वर्ट करते हैं तो हम इसको बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। अब होता क्या है, देखिए हमारा जो लैंड है, जो लिथोस्फीयर है, जिसके अंदर हमारी मिट्टी है, तो सॉइल है, बैक्टीरिया है। मैंने कुछ लास्ट वीडियोस में बताया था, हमारे जो सॉइल होते हैं उसके अंदर काफी सारे बैक्टीरिया पाए जाते हैं। वो बैक्टीरिया, वो फंगस का रोल होता है इस नाइट्रोजन गैस को कन्वर्ट करना अमोनियम उसमें अमोनियम आयन में, नाइट्रेट और नाइट्रेट में, जो फिर हम प्लांट्स उसको एक्सहेल करते हैं, मतलब प्लांट्स उसको लेते हैं और उससे प्लांट्स की ग्रोथ होती है। तो हमने पढ़ा था ना जैसे कार्बन और watercycle में किस तरीके से कन्वर्ट होते हैं जब सॉइल में जाते हैं। तो बेसिकली नाइट्रोजन गैस जो होती है, अच्छा यहाँ पे एक चीज और बताना चाहूंगा, ज्यादा केमिकल डिटेल में आप लोगों को नहीं जाना है। आप लोग U P S C point of competitive point of view से पढ़ रहे हैं, या अगर आप basic knowledge point of view से भी पढ़ रहे हैं, मैं यहाँ पे किसी साइंस बैकग्राउंड को तो नहीं डाल सकता हूँ ना, तो मैं यहाँ पे एनवायरमेंट पढ़ा रहा हूँ, तो आप इसको environment as a knowledge point of view से पढ़ें, तो इसमें ज्यादा केमिकल रिएक्शंस और वो सब चीजें ज्यादा पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। तो मैं केमिस्ट्री नहीं, एनवायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूँ, तो आप इसको बेसिक तरीके से समझिएगा, ठीक है। डिटेल में ज्यादा रिसर्च करने की कोई जरूरत नहीं है। तो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को कन्वर्ट किया जाता है जिसको हम बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। फिक्सेशन होता है, फिर हमारे बैक्टीरिया बैक्टीरिया होते हैं जो पाए जाते हैं हमारे सॉइल में, वो बैक्टीरिया बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं इस नाइट्रोजन को कन्वर्ट करने नाइट्रोजन फिक्सेशन में। तो वो मैं उसके नाम अभी आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, फिर उसको अमोनिया में बनाते हैं, और अमोनिया के बाद जो मैंने आपको बताया नाइट्रेट और नाइट्राइट्स में बताते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि जब ये दोनों बन जाते हैं तो कुछ ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो उसको वापस रिकन्वर्ट करके नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देते हैं, वो वापस एटमॉस्फेयर में चली जाती है, ठीक। अब देखिए होता क्या, बुक में आपको इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो हमारी नाइट्रोजन होती है, नाइट्रोजन को कौन कन्वर्ट कर रहा है, हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, हमारे जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, उनके नाम आपको बुक में दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं चाहे तो, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है, उसको कन्वर्ट किया जाता है अमोनियम आयन में। अमोनियम आयन जो होता है वो जाता है डायरेक्ट प्लांट्स में। मैंने इसमें प्लांट्स का एक्चुअली फोटो बनाई नहीं, यहाँ पे प्लांट्स होते हैं हमारे, ठीक है, जो प्लांट हमारे उगते हैं जिसको हम खाएंगे, ठीक है, ये अमोनियम में प्लांट्स इसमें जाएगा। और इसके बाद क्या होता है कि वो हमारा मेन रोल प्ले करते हैं किसके लिए, प्रोटीन के डेवलपमेंट के लिए। यानी कि वो यही चीज जो होती है हमारे प्रोटीन पूरे प्लांट्स तक पहुंचाता है और उसको हम खाते हैं और हमारे प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर कंज्यूम करता है, ठीक है। फिर हमारी बॉडी क्या होगी, एक ना एक दिन डिकम्पोज हो जाएगी, डिकम्पोज होगी तो वापस डिकम्पोजर सॉइल में आके मिल जाएंगे, ठीक है। एज यूजुअल वही सिंपल साइकिल चलती रहेगी जैसे हमने कार्बन की साइकिल में हमने पढ़ा था, ठीक है ना। तो अमोनियम आयन जो होता है वो जाके प्लांट्स में मिल जाएंगे, हम लोग खा जाएंगे प्रोटीन। उसके बाद क्या होता है, फिर वो नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स इसमें कन्वर्ट करता है और नाइट्रेट्स कन्वर्ट किए जाते हैं नाइट्रोसोमस के बाद जो बैक्टीरिया होते हैं जिसका नाम है, और नाइट्रेट्स कन्वर्ट किए जाते हैं नाइट्रोबैक्टर बैक्टर के थ्रू, ठीक है। तो ये दोनों बैक्टीरिया जो होते हैं इसको नाइट्राइट और नाइट्रेट में कन्वर्ट करते हैं। अच्छा, एक चीज और है कि <clears throat> ये जो बैक्टीरिया मतलब ये जो कन्वर्जन हो रहा है, जो अमोनिया है, नाइट्रेट है, ये सारी चीजें क्या कर रहे हैं, ये सॉइल में बहुत बड़ा फर्टिलाइजेशन का भी काम कर रहे हैं, उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं, उसकी ग्रोथ को बढ़ा रहे हैं। कौन? ये सारे केमिकल जब ये nitrogen cycle से कन्वर्ट होते हैं। तो नाइट्रोजन से जब हम अमोनिया, नाइट्रेट और नाइट्राइट बन रहा है तो वो हमारे एक तो प्लांट की ग्रोथ और बहुत बड़ा प्रोटीन प्रोडक्शन ट्रांसफर करने में बहुत बड़ा योगदान दे रहा है, ठीक है। उसके बाद बस लास्ट में फिर वो वापस नाइट्रोजन में कन्वर्ट होते हैं, जिस बैक्टीरिया का नाम होता है सूडोमोनस के नाम से, ठीक है। तो दोस्तों यही था मेरा वीडियो जिसमें मैंने बस ये नाइट्रोजन के बारे में बताया। तो इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि नाइट्रोजन का क्या रोल होता है, नाइट्रोजन किस तरीके से अठहत्तर परसेंट हमारे एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है और उस अठहत्तर परसेंट का नब्बे परसेंट उस अठहत्तर परसेंट का नब्बे परसेंट जो है हमें इस चेन के रास्ते से मिलता है, इस अठहत्तर का परसेंट, ठीक है। तो यही था वीडियो जिसमें मैंने आपको nitrogen cycle के बारे में बताया, यानी कि वो जो नब्बे परसेंट वो कैसे बन रहा है, सॉइल में जाके बैक्टीरिया हैं, उन बैक्टीरिया उनको कन्वर्ट कर रहे हैं उस पूरे नाइट्रोजन गैस को किसमें, नाइट्राइट्स में, अमोनियम आयंस में, नाइट्रेट में, ठीक है। फिर उसको वो कंज्यूम किया जा रहा है जिससे हमें प्रोटीन मिल रहा है और वापस वो जाके फिर एनवायरमेंट में कन्वर्ट हो जाते हैं और जो बॉडी में हमारे होते हैं वो डिकम्पोज होने के बाद वापस मिट्टी में मिल जाते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा nitrogen cycle क्या है। और इसी के साथ खत्म होता है हमारा एक पार्ट gaseouscycle वाला। अगर हम अगले पार्ट में जाएंगे सेडिमेंट्स के बारे में, यानी कि जो हमारे फॉस्फोरस, कार्बोनेट, जो बाकी चीजें हैं जो हमारे लैंड में, क्योंकि हमने हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर के पार्ट को कवर कर लिया है, अब हम पढ़ेंगे लिथोस्फीयर के पार्ट में जो sedimentarycycle है हमारी, अब हम उसको जानेंगे अगली वीडियो से। और यही था मेरा आज का टॉपिक अबाउट nitrogen cycle के बारे में। यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहूंगा, अगर आप लोगों ने कोई भी यूपीएससी की बुक अगर परचेज करना चाहते हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे आपको लिंक अवेलेबल है, आप उन लिंक पे क्लिक करिए, बुक आपको वहां से अमेजॉन से बुक ऑर्डर ऑनलाइन कर सकते हैं। कोई भी बुक हो सकती है वो, या शंकर आई ए एस हो, या कोई भी यूपीएससी की बुक, या फिर कोई भी एनसीईआरटी की बुक, या फिर कोई टॉपर्स के नोट्स, वो सारे आपको अवेलेबल है मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक में, तो वहां जाइए, आप ऑर्डर ऑनलाइन कर सकते हैं। और यही था मेरा आज का टॉपिक। और अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, और आने वाले समय में आपको और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी। और अगर आप लोगों को मेरे काम में कोई कमी है या कुछ ऐसा लग रहा है जिसकी इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो मेरे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और यही था मेरा आज का टॉपिक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.